Hello, good morning, welcome to everyone. लेकिन अभी गुड मॉर्निंग नहीं, गुड इवनिंग चल रहा है, क्योंकि लेक्चर अभी बस पंद्रह मिनट में क्या कर दूंगा मैं, अपलोड कर दूंगा। देखिए ये एक स्पेशल लेक्चर है। ये क्या है, एक स्पेशल लेक्चर है। इसके अंदर ना आपके तीन अलग अलग कंसेप्ट क्या होंगे, एडेड होंगे। तो ये स्पेशल लेक्चर को मैं कैसे आपको डिजाइन करके देने वाला हूँ, टेंशन मत लीजिए। बहुत बढ़िया पीपीटी बनाई है, डेढ़ घंटा बहुत अलग अलग जगह से ये जो है इन्फॉर्मेशन मैं गैदर करके लेके आया। आज ही एक विद्यार्थी का मेरे पास मेल आया था, पढ़ा मैंने आज है, पता नहीं आया दो शायद दो दिन पहले होगा। तो उन्होंने ये पूछा कि सर एक कंसेप्ट है जो कि अभी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, वो है heat dome. देखिए मैं खुद यहाँ पे ज्योग्राफी ऑप्शनल पढ़ा रहा हूँ, मैंने खुद नहीं पढ़ा और ये महसूस मैं खुद कर रहा था, क्योंकि जितने मैंने लास्ट के लेक्चर देखे ना, देखिएगा लेक्चर जब स्टार्ट होता है एकदम मस्त कूल, लेकिन एंड होते होते क्या होता था, इतनी ज़्यादा स्वेटिंग, क्योंकि वो जो यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं ना heat dome, इसका कहीं ना कहीं असर इंडिया के ऊपर भी था, यानी कि मेरे स्टूडियो के ऊपर भी असर था। क्योंकि देखिए यहाँ पे हम वेंटिलेशन के लिए हमने लगा रखा है ऊपर एग्जॉस्ट, लेकिन गर्मी हो जाती है यहाँ पे। तो अब ज़्यादा सा क्या करते हैं, समय इधर उधर ना करके सीधा अपने पॉइंट के ऊपर आते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर, हमारा जो आज का मेन एजेंडा है क्या है, हम देखने वाले हैं heat dome. अब ये भला heat dome होती क्या है, इसके अंदर हमें दो अलग अलग कंसेप्ट क्या करने पड़ेंगे, एड ऑन करने पड़ेंगे। अब ये कौन से कौन से कंसेप्ट है, एक तो हम यहाँ पे ओशनोग्राफी में पड़ी हुई चीजें क्या करेंगे, यहाँ पे रिकॉल करेंगे और कनेक्ट करेंगे करंट के साथ। मैंने बोला था कि ये हम क्या करेंगे, आपको एक मेरी तरफ से एक फ्री इनिशिएटिव है, जितने भी मेरे पेड स्टूडेंट हैं उनको तो मिलेगा मिलेगा। करंट अफेयर में मैंने बोला था जितनी भी अपडेटेड इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे हम क्या करते रहेंगे, आपको टाइम टू टाइम अपडेट करते रहेंगे। और हाँ, ऐसा कोई टॉपिक आपको पता हो ना जो मेरे ध्यान में नहीं आया हो, आप जरूर बताइएगा, क्योंकि देखिए जो मैं यहाँ पे कंटेंट पढ़ा रहा हूँ इसमें भी मेरा समय लगता है, तो एक लिमिटेड टाइम अभी यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, इन्वेस्ट कर रहा हूँ। तो अगर जैसे काफ़ी अच्छा कंसेप्ट यहाँ पे एक विद्यार्थी ने पूछा, तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, इसके लिए एक स्पेशल लेक्चर क्लाइमेटो और ओशनो को क्या कर रहे हैं हम यहाँ पे कनेक्ट करके आपको बताएंगे। देखिए बहुत मजा आएगा इन दोनों कंसेप्ट को आपको समझते हुए। सबसे पहले ये जो मैंने एक इंट्रोडक्टरी पिक्चर लगाई है आपके लिए कि what is heat dome, कुछ समझ में आ रहा है आपको? ये सबसे पहला सवाल नीचे कमेंट में मुझे बताइए कि ये कहाँ का मैप है। Option A India, option B India, option C Bharat, option D U S A. बताइए कहां का मैप है ये? हाँ, काफी सारे बच्चों के चेहरों पे स्माइल आ गई, सर ये तो आपने ऐसे केक वॉक वाले जो आंसर है वो दे दिया है। यूपीएससी भी यही करता है। यूपीएससी क्या करेगा, अल्टरनेटिव नाम दे देगा, जैसे गुड, बेटर, बेस्ट लिख देगा और लास्ट में एक आंसर लिख देगा जो कि राइट होगा। और बच्चे पता है क्या करते हैं, मोस्ट ऑफ मैंने देखा है जो सी होता है ना, ऑप्शन सी, उसको मार्क करके आए थे, अरे यही सही होगा। अरे कभी कभी ना डी पे भी ध्यान दे लिया करो, वो भी सही होता है।
अच्छा, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं heat dome. देखिए नाम से बिल्कुल क्लियर है, ये हमारी क्या रही है, प्रथा रही है। हम क्या करते हैं, कुछ भी चीज स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले उसकी क्या करते हैं, नेमिंग जो होती है उसको समझते हैं। देखिए डोम मतलब क्या होता है, गुंबद होता है। बताइए डोम का मतलब समझ में आ गया? डोम का मतलब क्या होता है, गुंबद। और हीट का मतलब तो आपको पता है गर्मी होती है। अपने इस बोर्ड के ऊपर पहली बार मैंने ये शब्द लिखा है और वो भी हिंदी के अंदर गर्मी, क्योंकि मुझे जो अभी फील हो रही है वो मैंने यहाँ पे लिख दिया है। डोम होता है एक गुंबद नुमा होता है। इसके अंदर देखिए होता क्या है, जेट स्ट्रीम जो होती है एक नैरो बैंड होता है हवा का, जहां आपको जो उसके इंटरनल पार्ट्स होते हैं ना, ये मैंने जेट स्ट्रीम बनाई है एक रफ डायग्राम, इसमें जो हवा की स्पीड होती है छह सौ से सात सौ किलोमीटर की स्पीड होती है हवा की, जो कि पर आवर है, जो कि मूव करती है एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में। ये ऑल ओवर जो आपकी अर्थ है उसकी एक स्पेसिफिक लैटिट्यूड्स के ऊपर ही आपको क्या करेगी, ये मिलती हुई दिखाई देगी। अब देखिए मैं सिंपल शब्दों में यहाँ पे ना एक आपको बना के दिखा रहा हूँ आयरन डोम होता क्या है। ये वाला जो पार्ट है, ये वाला जो पार्ट है, ये हीट को रिप्रेजेंट करता है। हीट को रिप्रेजेंट क्यों करता है? क्योंकि यहां से कन्वेक्शनल साइकिल होती है, यानी कि गर्म हवा क्या हो रही है, ऊपर जा रही है, राइट। हम अभी समझ रहे हैं हीट शब्द को, डोम को अभी मैं इंट्रोड्यूस करता हूं। ये हवा क्या हो रही है, ऊपर जा रही है, ऊपर जा रही है, डन। लेकिन जब हम कन्वेक्शनल रेनफॉल पढ़ते हैं उसमें हमने क्या पढ़ा है, जैसे ही गर्म हवा ऊपर जाती है तो क्या बन जाते हैं, क्लाउड बन जाते हैं। लेकिन ये फिनोमेना यहां पे इस बार नहीं हुआ, क्लाउड नहीं बने, गुंबद बन चुका है। अब देखिए आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है कैसा एक डोम साइड में शेप दिख रही है आपको, बहुत बढ़िया दिख रही है। तो ऐसे यहां पे एक डोम बन चुका है और ये कंटिन्यू तीन चार पांच दिन तक कंटिन्यू बना हुआ है। ये तो क्या है, ट्रफ जो ऊपर की तरफ गया है। अभी इसी तरफ आप ध्यान दीजिए, हमने अभी क्या इंट्रोड्यूस कर दिया, हमने हीट को देख लिया। हीट क्यों आई है? क्योंकि यहाँ पे जो हवा थी क्या हुई है, गर्मी मिलते ही एक्सपेंड होती है हवा, और जैसे ही हवा एक्सपेंड होती है उसका वॉल्यूम बढ़ता है, वो ऊपर की तरफ मूव करना स्टार्ट करती है। अगर ये कर देती बारिश तो इसको बोलते हैं हम कन्वेक्शनल रेनफॉल। ये क्लाइमेटो का टॉपिक है, इसके अंदर मैंने ऐड कर दिया, जेट स्ट्रीम भी क्लाइमेटो के अंदर आता है। तो अभी तक क्या नहीं आया पिक्चर में, ओशनोग्राफी नहीं है, इसके ऊपर आप शब्द को समझिए, I think आपको अभी तक heat dome समझ में आ गया होगा। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, इसको मेंस के प्रोस्पेक्टिव से, एक ऑप्शनल के प्रोस्पेक्टिव से देख रहे हैं। यहाँ पे heat dome समझ जो शब्द है वो समझ में आ जाए, यानी कि आप इसका इंट्रोडक्शन लिख सकते हैं। और हमने ये देखा है जब भी हम कोई भी टॉपिक लिखते हैं, जैसे ये heat dome है, इसके बारे में हमें क्या लिखना होगा, सबसे पहले हम देखते हैं इंट्रोडक्शन, उसके बाद आती है कनेक्टिंग लाइन। कनेक्टिंग लाइन में आप क्या करोगे, क्लाइमेटो को ओशनों के साथ कनेक्ट करके बताओगे कि ये किस तरीके से जो समुद्र का पानी है उसको भी अब नॉर्मली क्या कर रहा है, हीटअप हो रहा है। ये ऑब्वियस सी बात है, जो पहले हवा ऊपर जाके बादल बनाने वाली थी वो बना नहीं, ये तो था heat dome, ये गर्मी के टाइम में हो रहा है इसलिए इसको बोलते हैं heat dome. अगर यही सिनेरियो अगर ठंड में होता तो बताइए क्या बोलते हो उसको। ये जो पोर्शन नीचे की तरफ आ रहा है, ये यहाँ पे कौन सी हवा डोमिनेट होती है, यहाँ पे कोल्ड एयर डोमिनेट होती है। चिंता मत कीजिए, सारी चीजों के डायग्राम है, एक बार बोर्ड के ऊपर समझा दो, फिर एकदम फटाक देसी लेक्चर को खत्म करेंगे। दस से बारह मिनट का करेंगे, ऑलरेडी छह मिनट हो चुके हैं, बस पांच मिनट में लेक्चर खत्म है आपका। तो यहाँ पे देखिए जो अपर एयर है नीचे क्या करती है, जब ये डोमिनेट करती है तो ये जनवरी के टाइम पे आपको आर्टिक ब्लास्ट जैसी सिचुएशन देखने को मिलती है। टेम्परेचर माइनस बीस, माइनस तीस, कभी कभी माइनस चालीस डिग्री तक पहुंच जाता है। याद कीजिए दो हज़ार अठारह, उसके अंदर ये ये जो न्यूज़ है बहुत प्रोमिनेंट थी, लगा के रखा हुआ है मैंने यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर। अब आप क्या करेंगे, वन बाय वन स्क्रीन के ऊपर देखिए कितने बढ़िया आपके लिए डायग्राम यहाँ पे ड्रॉ करके देखिए। सबसे पहले ये समझना जरूरी है ये खबरों में क्यों है। खबरों में इसलिए है कनाडा में, देखिए यहाँ पे मैंने लगा भी रखा है उनतीस तारीख को यहाँ पे किस लेवल की हीट है। ये सैटेलाइट पिक्चर्स है, ये जो सैटेलाइट पिक्चर है आपको समझ में आती आनी चाहिए क्योंकि आपके पास है ज्योग्राफी ऑप्शनल, क्योंकि जो ये मैंने स्पेसिफिकली डिजाइन किया है ये ज्योग्राफी ऑप्शनल स्टूडेंट के लिए किया है। जी एस वालों के मेट भी सिर के ऊपर से चला जाए, मेरे को कोई टेंशन नहीं है क्योंकि ये जी एस वालों के लिए नहीं है, राइट। ओके, तो ये था न्यूज़ में इसलिए क्यों ये जो कनाडा वाला पोर्शन है ना, कनाडा वाले पोर्शन के ऊपर आपको क्या देखने को मिलेगा, ये जो कंप्लीट एरिया है ना ये हीटअप हो चुका है। अब देखिए जो आगे की कुछ वीडियो जो पिक्चर्स है उसके अंदर आपको क्लियर होगा heat dome बेसिकली होता क्या है। समझ में आ गया, हवाएं क्या जा रही है, गर्म होके ऊपर की तरफ मूव तो कर रही है लेकिन कहीं पे वो जा नहीं पा रही है, वो वहीं पे गर्म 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 होती जा रही है। कुकर में देखा ना क्या होता है, गर्म गर्म होती जाती है होती जाती है, चावल फिर पक भी जाते हैं, राइट। ओके, और फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए सबसे पहली जो पिक्चर है यहाँ पे आपको जो शो हो रही है, बताइए कौन सी पिक्चर शो हो रही है। एक बड़ा सा एच दिखाई दे रहा है, ये है लैंड के लिए। उसके बाद साइड में देखिए आपको heat dome लिखा हुआ दिख रहा है और एक ब्लैक लाइन नीचे जाती हुई दिख रही है। और ये स्पेसिफिक कौन सा एरिया है जहां पे आपको ये एक आर्म नीचे की तरफ आके दिख रही है, डायग्राम में मैंने आपको डिपिक्ट करके बताया। और जो इसके ऊपर वाला डायग्राम है ना, ये ओशनोग्राफी का कंसेप्ट है, उसमें आपको एक रेड डॉट दिखाई दे रही है पानी के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के नियर बाय है। यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, पानी अब नॉर्मली हॉट होता जा रहा है। और ये पूरा ओशनोग्राफी यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया। क्या बन रहा है, ये सर्कुलेशन बन रहा है। जो इक्वेटोरियल पानी होता है, जो इक, जो इक्वेटर होता है उसके पास के जो पानी को क्या बोलते हैं, इक्वेटोरियल पानी। और कैसा हो चुका है, रेड कलर मतलब बहुत गर्म, ब्लू कलर मतलब ठंडा है, ग्रीन मतलब वार्म है, ना गर्म ना ठंडा, यानी बीच बीच का है ये, राइट।
अब जो हमने यहाँ पे ओशनोग्राफी के अंदर क्या पढ़ा था, अलग अलग लेयर्स होती हैं, समझ में आप रिकॉल कर पा रहे हैं, समझ में आ रही है चीज़ें? क्योंकि जो मेरे फेड विद्यार्थी सबसे पहले मैंने ओशनोग्राफी कंप्लीट करवाई है, अभी तो आपकी कम से कम दो बार रिवीजन हो चुकी होगी। तो बताइए कितने ही लेयर्स हैं जो हमारे यहाँ पे हमने थर्मोहलाइन पढ़ा था, थर्मोक्लाइन लेयर पढ़ी थी, और टेम्परेचर किस तरीके से एकदम अब्रप्ट क्या होता है, चेंज होता है, ये हमने एक इस तरीके से पढ़ा था ना, एक ड्रास्टिक चेंज आता है, और ये कौन सा जो पोर्शन होता है, किस लेवल तक ये ड्रास्टिक चेंज आता है, हज़ार मीटर की गहराई तक हमने पढ़ा है ना। उसके बाद क्या होता है, मोर और लेस ये सेम रहता है। ये यहाँ पे आपको कंसेप्ट क्या करने पड़ेंगे, दोबारा री रिवाइज करने पड़ेंगे। ये डायग्राम मैं एक्सप्लेन नहीं करूंगा, ऑलरेडी ये आपके कोर्स में ये एक्सप्लेन करवाया जा चुका है, इवन की जो यूट्यूब पे बच्चे देख रहे हैं उनको भी एक्सप्लेन करवाई जा चुकी है। ऑलराइट, इसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने क्या बताया था आपको, यहाँ पे मैंने बताया था कि ये तो अभी अपर आर्म है, यानी जहाँ पे आपका वार्म फ्रंट क्या है, मतलब फ्रंट तो यहाँ पे शब्द नहीं मैं यूज करूंगा क्योंकि वो एक अलग ही फ्रंटोजेनेसिस का कंसेप्ट हो जाएगा। ये है वार्म एयर डोमिनेट कर रही है, ऐसा कोल्ड एयर भी डोमिनेट करती है, ये ठंड के टाइम में करती है। अब जो ये ठंड के टाइम में डोमिनेट करती है, दिखती कैसी है, बिल्कुल इस तरीके से दिखाई देती है, पूरे अमेरिका को क्या करती है, अपने आगोश में ले लेती है। रीजन बीइंग क्योंकि इंडिया में क्या है, माउंटेन बैरियर है, यहाँ से साइबेरिया से जो ठंडी हवाएं आती हैं, माउंटेन बोलता है तुम टेंशन मत लो, ये लीजिए हमने अपनी आठ किलोमीटर की बोलते हैं ना ऊंची भुजाओं के साथ हमने क्या किया, ठंडी जो हवा है उसको रोक लिया। ऐसा जो हमारा यू एस ए है, यू एस ए क्या बोलता है, अरे काश हमारे पास भी ऐसा कोई बढ़िया मित्र होता तो हमारा भी काम चल जाता। लेकिन यहाँ पे है एपलेशियन माउंटेन है, इतने काम के नहीं है क्योंकि वो बहुत पुराने हैं। तो समझ में आ गया क्यों यहाँ पे आर्टिक ब्लास्ट और इस तरीके की सिचुएशन देखने को मिलती है। चलिए फिर हम क्या करते हैं, अपने लेक्चर को कंक्लूजन की तौर पे तरफ लेके चलते हैं। ये आपके लिए मैंने सारे पॉइंट्स यहाँ पे ऐड ऑन कर दिए हैं कि कौन से कौन से टॉपिक आपको इसके साथ कनेक्ट करके पढ़ने हैं। एक तो जेट स्ट्रीम, फिर उसके बाद आपको यहाँ पे अल नीनो पढ़ना है, इसके साथ ला नीना पढ़ना है, heat wave क्या होती है वो इसके साथ आपको पढ़नी है, हाई प्रेशर लो प्रेशर क्या होता है। लेक्चर के स्टार्टिंग में सारी चीजें मैंने क्या कर दिया आपको बता दी हैं। अब heat wave क्या होती है, ये दो पिक्चर मैंने आपके लिए लगाई है, एक है इंडिया के लिए और एक है यू एस के लिए। और कोई अगर आपसे पूछे heat wave के टाइम पे क्या करना चाहिए, आपको ये करना चाहिए, कानों में लगाओ हेडफोन और इस तरीके से फव्वारे चलाओ और उसके अंदर घूमो मस्त। इससे होगा क्या, आपकी बॉडी का टेम्परेचर डाउन होगा, राइट। मेरा भी मन कर रहा है कुछ इस तरीके से फव्वारों के नीचे जाके घूमूं हेडफोन लगा के, हाँ पता चले कि अपना ही गार्डन हो, पता चले किसी और के गार्डन में घूम रहे हो।
तो ये heat wave के बारे में मैंने कुछ यहाँ पे थोड़ी सी डिटेल आपको प्रोवाइड कर दी है। मार्च से जून के महीने में ये टिपिकली जो टाइम होता है heat wave का, और ये किस तरीके से डिजास्टर्स रूप लेती है, कौन से कौन से एरिया तक चलती है। अगर हम यहाँ पे किसकी बात करें, सब कॉन्टिनेंट इंडिया की बात करें, ये आपका पाकिस्तान का लोअर, फिर तकरीबन तकरीबन नदर्न जो पार्ट है इंडिया का वो इसके अंदर इंक्लूडेड होता है heat wave की वजह से। अब इसका जो आयरन अरे बार बार ये आयरन डोम देखा फिर दोबारा आ ही गया क्योंकि इसके ऊपर रिसर्च चल रही है, ये इसराइल के पास है। हम बात करें heat dome, इसकी वजह से इंपैक्ट क्या पड़ा है। सबसे पहले एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर क्या होती है यहाँ पे डिस्ट्रॉय होती है। फिर उसके बाद देखिए कंसिस्टेंट अगर टेम्परेचर बढ़ता जाएगा, क्या यहाँ पे फॉरेस्ट फायर नहीं लगेंगी? लगेंगी। और एक बार बताइए, एक बात ये भी बताइए, जब आपको गर्मी लगती क्या करते हैं? या तो कूलर चलाएंगे, पंखा चलाएंगे। और कंसिस्टेंट अगर ये जो अमाउंट है हीट की बढ़ती जा रही है, आप क्या करोगे अपनी एसी को चौबीस की बजाय बीस पे। आपको पता है जैसे ही आप एक डिग्री कम करते हो ना, जो बिजली है वो चार गुना ज़्यादा खाती है एसी। इसलिए बोलते हैं चौबीस से लेकर के छब्बीस के बीच में अपने एसी को रखो। और बिल्कुल जो बोलते हैं ना कौन सा हम ये इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं जिससे और हमें ठंडी मिलती है, उसको कूलर बोला जाता है, उसके जितना बिल आता है। और कई जो होते हैं बच्चे उनको तो एक तो रिजाई भी लेंगे रात को और एसी भी चलाएंगे, और वो भी अट्ठारह डिग्री पे, राइट। अगर तुम्हें रिजाई ओढ़नी है तो अट्ठारह पे क्यों कर रहे हो, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हमने क्या देखा, इफेक्ट देखा, फिर इसके और क्या क्या इंपैक्ट होते हैं। अच्छा, हम यहाँ पे क्या देख रहे हैं, इफेक्ट्स देख रहे हैं ना, ये तो बहुत ही नॉर्मल, क्या बोलते हैं, नॉर्मल है। आप चाहे तो ना ये भी लिख सकते हैं कि आपको ट्विटर पे कुछ चर्चा करने को मिल जाती है, ये भी इफेक्ट होता है आयरन डोम का। और फिर उसके बाद आता है climate change और आयरन डोम, ये किस तरीके से अभी एक साथ जोड़ के देखा जा रहा है। क्यों देखा जा रहा है? क्योंकि देखिए जिस वक्त ये आर्टिक ब्लास्ट हुआ था तब भी ये बोला गया था कि आर्टिक ब्लास्ट हुआ इसलिए है क्योंकि यहाँ पे जो जेट स्ट्रीम है बहुत ज़्यादा मिएंडर कर रही है। और वो मिएंडर किस लिए कर रही है? क्योंकि यहाँ पे जो ग्लोबल वार्मिंग है, जो climate change है, वो प्रोमिनेंट अपने रूप दिखा रहा है। तो ये आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सेल्फ स्टडी के लिए मैं छोड़े जा रहा हूँ। और यहाँ पे आपका लेक्चर होता है आज का समाप्त। और कोई भी आपका पॉइंट इसमें मिस हो गया हो या फिर कुछ और आप चाहते हो या कुछ और तरीके से आपको यहाँ पे जो स्पेशल लेक्चर जो आपके डाउट्स हो उनको क्लियर करवाऊँ तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा, ठीक है। बेसिकली मैं सारी चीज़ें क्या करवा देता हूँ, दोबारा से रिवाइज करवा देता हूँ। heat dome क्या होता है? हीट मतलब गर्मी, डोम मतलब एक गुंबद होता है। जो यहाँ पे हमने क्या देखा, कन्वेक्शनल रेनफॉल होती है। कन्वेक्शनल रेनफॉल में हवा ऊपर जाएगी, बादल बनाएगी, ठंडा कर देगी सारे एरिया को और इक्विलिब्रियम स्टेट के अंदर आ जाएगी। लेकिन यहाँ पे ऐसे सिनेरियो के अंदर बादल बनते नहीं है। बादल ना बनने की वजह से जो गर्मी है वो कंसिस्टेंट क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, राइट। ऐसा ये गर्मी में हो रहा है तो इसको बोलते हैं हम heat dome. अगर यही होता ठंड में तो इसको बोलते हैं आर्टिक ब्लास्ट या फिर आर्टिक चिल, और इसके अंदर टेम्परेचर बीस, तीस, माइनस चालीस तक चला जाता है। ये एक सिंपल सा कंसेप्ट था, इसको मैंने क्या किया था, क्या किया है, बहुत सारी चीज़ों के साथ कोरिलेट करके आपको समझाने की कोशिश की है। समझ में आया हो तो बहुत बढ़िया, नहीं समझ में आया हो तो इसको दोबारा देख लीजिए, फिर भी समझ में नहीं आया तो आप सभी को मेरी तरफ से नमस्कार।
अच्छा, यहाँ पे एक विद्यार्थी कह रहे हैं कि सर आपने लास्ट में क्या बोला? अरे मैंने ये बोला कि अगर आपको समझ में नहीं आया तो आपको नमस्कार इसलिए क्योंकि आपने प्रीवियस के जितने भी मैंने आपको कंसेप्ट पढ़ाए हैं ना, ओशनोग्राफी, क्लाइमेटोलॉजिस्ट, आपने वो कंप्लीटली रिवाइज नहीं किया है। क्योंकि जब मैंने पूरा कोर्स करवाया था ना, उसके अंदर पहले ही मैंने बोला था बेटा देखो ये जो चीज़ें बता रहा हूँ ना करंट अफेयर में आएंगी, और मैं यहाँ पे दोबारा नहीं बताऊंगा कि जेट स्ट्रीम कैसे आई, किसने इसको फाइंड आउट किया, ठीक है। तो आप दिल पे मत लीजिएगा जो दूसरी बार नमस्ते हुआ था। तो पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, कोई चीज़ समझ में नहीं हो इसी तरीके से आप या तो मेल करके पूछ लीजिए, और यहाँ पे जो हमारे Sarit Classes के support at the rate Sarit classes dot com, इसके ऊपर भी मेल करके हमें बता सकते हैं किस टॉपिक के ऊपर आपको क्या चाहिए, लेक्चर चाहिए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर किसी स्पेशल लेक्चर के अंदर। देखिए हम एग्जैक्ट पंद्रह मिनट पे लेक्चर को ख़त्म कर रहे हैं, और यही मैंने टारगेट डिसाइड किया था कि पंद्रह मिनट के अंदर लेक्चर फिनिश हो जाना चाहिए। बच्चों का टाइम बहुत कीमती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, पढ़ते रहिए।